ओके, प्रीव्यू में आपने एक वीडियो देखा होगा जो कि आजकल इंस्टाग्राम रील पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, ठीक है, और देखने में भी काफ़ी बढ़िया लग रही है, ट्रेंडिंग भी है और देखने में भी बढ़िया लग रही। तो यार इसका ट्यूटोरियल तो बनता है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट ट्यूटोरियल मिलेगा कि आप आखिर कैसे इस तरीके का वीडियोस को बना सकते हो, वो भी वीएन एडिटर के अंदर। तो बहुत ही ईजी ट्यूटोरियल होगा, सो वीडियो को लास्ट तक देखना। ओके, तो जैसा मैंने बोला कि हम वीएन एडिटर में एडिटिंग करने वाले हैं, तो सिंपली सा वीएन एडिटर को ओपन कर लेते हैं एंड उसके बाद प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके फोटोज़ वाले सेक्शन में आके अपनी फ़ोटोज़ को हम सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको जो फ़ोटो सेलेक्ट करना हो उसे कर लेना। देन उसके बाद एरो वाले बटन के ऊपर टैप कर देंगे, ठीक है। तो हमारी फ़ोटो यहाँ पे ऐड हो चुकी। अब उसके बाद इसको हमें रेशियो फिक्स करना हो, क्योंकि देख सकते हो कुछ अलग रेशियो है। तो ओरिजिनल के ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ से नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। देन उसके बाद इसका ड्यूरेशन हम थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे। अब कितना इंक्रीज करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो मैं अप्रॉक्स इसे टेन सेकंड तक इंक्रीज कर देता हूँ, ठीक है। सो मैंने इसे अप्रॉक्स टेन सेकंड तक इंक्रीज कर दिया। अब उसके बाद यहाँ पे एक पीएनजी हमें ऐड करना होगा एंड उस पीएनजी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उसे गेन कर सकते हो। सो सिंपली सा ये थर्ड वाले बटन के ऊपर टैप करके हम पीएनजी को ऐड कर सकते हैं, तो इसके ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। देन उसके बाद वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करते, देन फोटोज वाले सेक्शन में जाके जस्ट उस पीएनजी को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक। तो पीएनजी हमारे यहाँ पे, तो इसके ऊपर हम सिंपली सा क्लिक करेंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। अब उसके बाद इसका साइज को कुछ इस तरीके से इंक्रीज करके जस्ट आपको सेंटर में फिक्स कर लेना, ठीक है। यहाँ पे आपको सेंटर में फिक्स कर लेना होगा। देन उसके बाद इसका जो ड्यूरेशन है उसे पूरे वीडियो के लास्ट तक कर देना होगा, ठीक है। अब उसके बाद वीडियो का जो बैकग्राउंड है उसे हमें करना है ब्लर। अब वीडियो का बैकग्राउंड कैसे ब्लर करें, बहुत ही सिंपल होता है, ठीक है। आपको अपनी वीडियो के ऊपर टैप करना है, सॉरी फोटो है, ठीक है, तो फोटो का बैकग्राउंड हम ब्लर करने वाले हैं। सो फोटो के ऊपर हम क्लिक करेंगे एंड उसके बाद इसे स्क्रॉल करेंगे, ठीक है। स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने एक बीजी का ऑप्शन आएगा, ठीक है, मीन्स बैकग्राउंड का ऑप्शन आएगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली सा आपको इमेज को सेलेक्ट करना है, ठीक है। इमेज को सेलेक्ट करो एंड उसके बाद सिंपली सा कर दो डन। आप देख पाओगे कि बैकग्राउंड ब्लर नहीं हुआ है, ठीक है, बट ये हमारा फाइनल स्टेप होगा। फोटो के ऊपर हमें फिर से क्लिक करना होगा एंड इसे नीचे करना होगा, तब जाके आप देख पाओगे कि ये जो है वो ब्लर हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप इसे ब्लर कर सकते हो। अब ये ब्लर हो गया। अब उसके बाद सिंपली से आपको इसे कर लेना होगा एक्सपोर्ट, ठीक है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर दे एंड उसके बाद फोर के सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर अगर कम रेजुलेशन में चाहिए तो वो मीन्स आपके अकॉर्डिंग, ठीक है, अपने हिसाब से देख लेना। एंड उसके बाद इसे कर लेना है एक्सपोर्ट, ठीक है। एक्सपोर्टिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं।
तो प्रोसेसिंग हमारे कंप्लीट हो चुका है। अब सेव ओनली के ऊपर हम टैप कर देंगे। देन उसके बाद फिर से प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर से सेम फोटो को हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो फोटो वाले सेक्शन के ऊपर जाते हैं और सेम फोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। देन उसके बाद एरो वाले बटन के ऊपर टैप किया तो ये ऐड हो गया, ठीक है। अब उसके बाद फिर से ओरिजिनल के ऊपर क्लिक करके जस्ट नाइन इस टू सिक्सटीन को हमें सेलेक्ट करना होगा। एंड उसके बाद अगेन इसका जो ड्यूरेशन होगा उसे हमें इंक्रीज कर लेना होगा। तो फिर से मैं यहाँ पे जस्ट इसे टेन के अप्रॉक्स कर लेता हूँ, क्योंकि पिछले वाले को भी हमने टेन के अप्रॉक्स ही किया था, ठीक है। तो इतना हमने कर लिया। देन उसके बाद सिंपली से हमें यहाँ पे पीआईपी वाले बटन के ऊपर टैप करना है, ठीक है। मीन्स वही थर्ड वाले बटन के ऊपर टैप करके वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना है और अभी जो हमने वीडियो को एक्सपोर्ट किया था उस वाले वीडियो को जस्ट टैप करके सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे प्रोसेसिंग में टाइम लगेगा तो थोड़ा सा यहाँ पे भी आपको वेट करना होगा। नाउ ये हो चुका तो यहाँ पे ये ऐड हो गया। अब उसके बाद इसे पूरा स्क्रीन में फिक्स करना है, तो उसके लिए क्या है, आपको सबसे ईजी मेथड यूज कर सकते हो। यहाँ पे आओ एंड आपको जस्ट फिल को सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। फिल सेलेक्ट करोगे पूरा स्क्रीन में फिल हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको ग्रीन स्क्रीन को हटाने का ऑप्शन मीन्स क्रोमा की मिल जाएगा। तो क्रोमा की के ऊपर क्लिक करना और यहाँ से ग्रीन कलर को सेलेक्ट करके इसका इंटेंसिटी एंड स्पीड ये सबको थोड़ा सा एडजस्ट करके पूरा ग्रीन कलर को हटा देना है, ठीक है। एंड उसके बाद करना है डन। इतना काम कर लेने के बाद आपको अपना फोटो, ये वाला जो ओरिजिनल वाली फोटो है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो मेन फोटो, इसके ऊपर क्लिक करके इसे अच्छे तरीके से यहाँ पे एडजस्ट करना होगा, ओके। तो कुछ इस तरीके से मैं इसे यहाँ पे एडजस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक और पीएनजी ऐड करनी होगी, उसका भी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप उसे गेन कर सकते हो। तो सिंपली सा पीएनजी ऐड करना है तो थर्ड वाले बटन के ऊपर टैप करेंगे, वीडियो एंड फोटो के ऊपर जाएंगे, देन फिर से फोटोज़ के ऊपर जाएंगे एंड इस वाले पीएनजी को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फटाक से इस वाले पीएनजी को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद ये ऐड हो चुका, तो इसको थोड़ा अच्छे से हम यहाँ पे इंक्रीज कर लेंगे एंड यहाँ पे इसे फिक्स करेंगे, ठीक है। फिक्स करने के बाद इसे आपको नीचे करना होगा, ये वाला जो वीडियो हमने ऐड किया था उसके नीचे हमें करना है। तो इसको पकड़ के आप जस्ट नीचे करोगे तो ये नीचे चला जाएगा एंड उसके बाद ड्यूरेशन फिर से पूरे वीडियो के लास्ट तक कर देंगे, ठीक है। तो ये हो चुका। अब उसके बाद हमें यहाँ पे एक और म्यूजिक प्लेयर को ऐड करना है, तो उसे भी ऐड करने के लिए पीआईपी के ऊपर क्लिक करेंगे, वीडियो एंड फोटो के ऊपर जाएंगे और यहाँ से जस्ट उस वाले प्लेयर को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और हाँ, इन जो भी चीज़ें मैं इनसे मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, तो आप वहाँ से उसे गेन कर सकते हो, ठीक है। तो इसे भी हमने सेलेक्ट किया। अब इसका साइज को थोड़ा इंक्रीज करके कॉर्नर में फिक्स करेंगे एंड ब्लैक कलर को हटाने के लिए जस्ट ब्लेंडिंग के ऊपर जाके लाइटन या फिर स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेंगे एंड डन कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद अपने अकॉर्डिंग, अपने फोटो के अकॉर्डिंग यहाँ पे जस्ट इसे एडजस्ट कर लेना एंड अपने फोटोज़ को भी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, मतलब कि जैसा आपको अपना फोटो एडजस्ट करना अच्छा लगे वैसा आप कर सकते हो। थोड़ा छोटा करके अच्छा लगता है तो छोटा छोटा करके कर लेना, अगर थोड़ा बड़ा करके अच्छा लगता है तो वो मीन्स आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये ऐड करना होगा। अब उसके बाद लास्ट एंड फाइनल स्टेप हमारा ये होगा कि हमें यहाँ पे लिरिक्स वीडियो ऐड करना है, ठीक है।
और लिरिक्स वीडियो यार आपको पता होगा कि कहाँ पे मिलता है, तो वहाँ से आप उस लिरिक्स वीडियो को गेन कर लेना। एंड उसके बाद फिर से पीआईपी के ऊपर क्लिक करके वीडियो एंड फोटो के ऊपर टैप करना। देन उसके बाद लिरिक्स वीडियो को सेलेक्ट करना एंड लिरिक्स वीडियो जैसे आपके सेलेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे ऐड हो गया। अब इसका जो वही ब्लैक कलर को हटाना है तो ब्लेंडिंग के ऊपर जाएंगे एंड स्क्रीन को सेलेक्ट करके जस्ट डन कर लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद इसे अच्छे तरीके से यहाँ पे हम फिक्स कर लेंगे एंड उसके बाद आप देख पाओगे कि हमारी जो वीडियो है वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुकी है। ओके, बस यहाँ पे क्या है कि थोड़ा बहुत फिक्स हमें करना होगा। मीन्स देख से ये वाला लिरिक्स जो है ये यहाँ पे है तो उतना बढ़िया नहीं लग रहा है, थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे, थोड़ा साइज को इंक्रीज कर लेंगे, तो ये सब तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट जो स्टेप था वो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया। अब आप देख सकते हो कि हमारा जो वीडियो है वो परफेक्टली बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से ये वीडियो बनाया जाता है, लेकिन इसमें एक ही चीज़ का अभी भी कमी है, आपने जो लिरिक्स ऐड किया ना उसका आपको साउंड ही नहीं सुनाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है कि इसका जो वॉल्यूम है ना इसके ऊपर क्लिक करके इसे पूरा मैक्स कर लेना है, क्योंकि यार ये होता है बाय डिफ़ॉल्ट कि यहाँ पे पहले से मीन्स साउंड को कम करके ही रखा जाता है, ठीक है। तो साउंड को आपको इंक्रीज कर लेना होगा एंड उसके बाद आप देख पाओगे आपकी जो वीडियो है वो बन के रेडी हो चुकी, ठीक है। तो इस तरीके से इस वीडियो को बनाया जाता है। अब वो वीडियो बन गया तो सिंपली सा एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे। एंड आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा, और अगर पसंद आ गया है तो यार वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।